श्रीनाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh, आप सभी को आदेश आदेश। जय भोले बाबा तव शरणम, जय उमा महेश्वर तव शरणम, जय औघड़ दाता तव शरणम। मतलब औघड़ आपको बनाने वाले महादेव के शरण में हम शरणागत हैं। तो आज उन महादेव की कथा आपको बताएंगे। महादेव अघोरी से औघड़ कैसे बने, ये जानकारी आज आप लोगों को मैं आपको दूंगा, साझा करूंगा इस कथा के माध्यम से। महादेव अघोरी से औघड़ बने एक षड्यंत्र के तहत, या किसी के मन में एक बदले का भाव था जिसको पूर्ण करने के लिए महादेव को गृहस्थ जीवन में प्रवेश करना पड़ा। जब मैंने सृष्टि की संरचना बताई थी तो बताया था कि जो महादेव हैं वो स्वयंभू हैं, उनके बाहर कुछ नहीं है। जब उनमें चेतना जागी तो ब्रह्मांड का निर्माण हुआ। फिर ब्रह्मा विष्णु का प्रादुर्भाव हुआ। Bhairava जी की उत्पत्ति में मैंने आप लोगों को बताया था कि कलेश ब्रह्मा जी और विष्णु जी में चल रहा था, कौन महान है, और ब्रह्मा जी ये सिद्ध करने पे लगे थे कि महान वही है। तो ब्रह्मा जी और विष्णु जी में होड़ लगा कि जो महादेव या बोलिए ब्रह्मांड का जो और छोर जो खोज ले वही महान है। तो विष्णु जी पहले गए, वो ढूंढ के आए, उनको ब्रह्मांड का और छोर नहीं मिला। तो ब्रह्मा जी गए और ब्रह्मा जी को कहीं एक कनेर का फूल दिख गया, वो तोड़ के ले आए और उन्होंने बोला यही ब्रह्मांड के एक छोर पर ये फूल था। इससे महादेव को बहुत क्रोध आया और क्रोध से Bhairava महाराज प्रकट हुए और उन्होंने जो मिथ्या बोलने वाला ब्रह्मा का मुख था उसको काट दिया। ब्रह्मा जी की ईर्ष्या महादेव से शुरू हो गई यहां से। लेकिन यहीं पे सब नहीं हुआ। ब्रह्मा जी की ईर्ष्या आगे चल के, या फिर महादेव को अपना जो क्रोध था उनका, या ब्रह्मा जी का जो खीस था महादेव के ऊपर, उसको और तुल तब मिला जब सृष्टि की संरचना और बड़ी होने लगी।
और पहले सिर्फ पुरुष हुए, सिर्फ पुत्र हुए ब्रह्मा जी के, उसके बाद फिर पुत्रियां हुई। जब पुत्री हुई तो साथ में कामदेव का भी प्रादुर्भाव हुआ, क्योंकि सृष्टि को आगे बढ़ाना था। जब कामदेव का प्रादुर्भाव हुआ तो कामदेव के 5 तीर हैं, तो उन्होंने उन 5 तीरों को चलाया। उस 5 तीर को चलाने से कामदेव के वश में पूरा ब्रह्मांड आ गया, सब कामना में लिप्त हो गए महादेव के अलावा। और विष्णु जी वहां नहीं थे, वो समुद्र के अंदर थे। ब्रह्मा जी तक कामदेव के वश में, कामना के वश में चले गए महामाया के प्रसाद से। इस पर महादेव जी ने बहुत नाराजगी व्यक्त की ब्रह्मा जी के प्रति कि आप सबके पिता हैं, आप कामना के वश में कैसे आ सकते हैं, और उनको सबके सामने डांटा कि ये गलत है, ये आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, आप कैसे कामदेव के वश में आ जाते हैं। वहीं पर फिर ब्रह्मा जी कामदेव से नाराज होकर के उन्होंने श्राप दे दिया कि तुम शिव अग्नि में जल के समाप्त हो जाओगे। और यहां से एक कोल्ड वॉर शुरू हुआ ब्रह्मा जी का महादेव के विरुद्ध में। महादेव का कोई भी इसमें मन नहीं था युद्ध का, सिर्फ ब्रह्मा जी के मन में ऐसा चल रहा था कि ये दो बारी हो गया, पहली बार मैंने मिथ्या बोला, मेरा सर काट लिया, दूसरी बार कामदेव ने बाण चलाया, मैं मंदमुग्ध हो गया, और कामदेव के वासना फलित जो तीर थी उसमें फंसने के चलते सबके सामने महादेव ने मुझे ऐसे बेइज्जत किया। ब्रह्मा जी ने सोच लिया कि जिस कामना के चलते महादेव ने उनको बेइज्जत किया, उसी कामना में महादेव को बांधेंगे। ब्रह्मा जी विष्णु जी के पास गए और उन्होंने बोला कि मैं ऐसा ऐसा सोच रहा हूं। विष्णु जी ने बोला ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। फिर ब्रह्मा जी ने कामदेव को आदेश दिया कि जाओ उस महादेव का ध्यान भंग करके उनको कामना में लिप्त कर दो। कामदेव ने बहुत प्रयत्न किया और अंत में भस्म हो गए। फिर विष्णु जी के पास आए ब्रह्मा जी कि ऐसा ऐसा हो गया, अब प्रभु क्या करें। तो विष्णु जी ने मार्ग दिखाया। उन्होंने बोला कि देखो तुम जो कर रहे हो ये तो बहुत गलत है, लेकिन अगर तुम ये करना चाहते हो तो विष्णु जी भी क्या देवताओं में पॉलिटिशियन के सबसे प्रमुख, पॉलिटिक्स के सबसे प्रमुख खिलाड़ी, उन्होंने बोले ऐसा अगर तुम करना चाहते हो तो माँ आदिशक्ति की भक्ति करो, वही अगर पृथ्वी पर अवतरण लेंगी तो वो महादेव के समकक्ष हो सकती है। ब्रह्मा जी को पूरा कैलकुलेशन समझ में आ गया। <laughs> वो लग गए निरंतर महामाया की आराधना में। माँ भगवती देवी Kali के रूप में प्रकट हुई और ब्रह्मा जी से पूछी कि आपको क्या चाहिए। ब्रह्मा जी ने उनको बताया कि मुझे माँ ऐसा वर दो कि आप अर्धांगिनी बनो महादेव की। माँ ने बोला ऐसा संभव नहीं है क्योंकि महादेव तो देवाधिदेव है, लेकिन अगर महादेव पृथ्वी पर विचरते हैं तो मैं तुम्हारे पुत्र दक्ष की कन्या बनकर आ जाऊंगी और फिर महादेव से विवाह करूंगी। ब्रह्मा जी दक्ष के पास गए, खुशी खुशी उन्हें बताया कि माँ भगवती आपके घर में बेटी के रूप में आएंगी, आप अभी से माँ भगवती की साधना शुरू कर दो। इधर माँ भगवती की आराधना दक्ष ने शुरू की और उधर महादेव को ब्रह्मा जी ने अपने एक सोच से एक योगी के रूप में, आदि योगी के रूप में पृथ्वी पर स्थापित कर दिया। तो बैरागी अघोरी महादेव शिव शंकर कैलाश पर विराजने लगे, अपने ध्यान में मस्त रहते थे और जो अपनी क्रियाएं थी साधकों वाली वो करते थे। संसार से विमुख, परम ज्ञानी, अवधूत। <laughs> महादेव भी तो पृथ्वी पर विचर रहे थे, तो महादेव पूर्ण तो थे नहीं, अवधूत थे। तो शिव शंकर वहां पर विराज गए। ब्रह्मा जी ने जैसा सोचा था वैसा ही सब चल रहा था। माँ भगवती ने दक्ष पुत्र के रूप में जन्म लिया और उनका नाम पड़ा उमा। जय उमा महेश्वर तब शरण। उनको शुरू से बताया गया कि आपको आराधना करनी है महादेव की और उनको पति के रूप में प्राप्त करना है। अभी बहुत लोगों को समझ नहीं आ रहा होगा क्योंकि सीरियल में कुछ और ही दिखा रहा था, मैं देख रहा था। <clears throat> Serial और किताबों में बहुत अंतर होता है। महादेव को तो कोई अंतर नहीं पड़ रहा था, भगवती अपना आराधना कर रही थी, लेकिन विष्णु हो, ब्रह्मा जी हो, सबका आसन डोलने लगा। सब पहुंचे भगवती उमा के पास और बोला कि आपको क्या चाहिए? तो उन्होंने बोला मुझे महादेव को वर के रूप में प्राप्त करना है। तो फिर उनको महादेव की साधना आगे की बताई गई। महादेव उनकी साधना से डिगे नहीं। ब्रह्मा जी और विष्णु जी फिर महादेव के पास पहुंचे और बोले, ब्रह्मा जी के साथ माँ सावित्री और विष्णु जी के साथ माँ लक्ष्मी, ये पहुंच गए वहां। उन्होंने बोला कि कल जोड़ के आपसे प्रार्थना है कि आप विवाह करें उमा से। महादेव ने बोला कि देखो, विवाह का तो कुछ सवाल ही नहीं होता है, क्योंकि मैं वैरागी हूं, मैं अघोरी हूं, लेकिन अगर आप लोग बोलेंगे तो ये मेरी मजबूरी हो जाएगी कि मुझे विवाह करना पड़ेगा, क्योंकि आप विष्णु हो, आप ब्रह्मा हो। माँ उमा का तप और तेज होता चला गया। महादेव प्रकट हुए माँ उमा के सामने और उन्होंने बोला कि वर मांगो। तो माँ उमा कुछ बोल नहीं पाई महादेव को देख करके। उन्होंने फिर बोला वर मांगो, तब भी माँ उमा कुछ नहीं बोल पाई। फिर तीसरी बार महादेव ने बोला वर मांगो, तो माँ उमा कुछ और ही बोलने लगी। तो महादेव वहां पे वर देके निकल गए, बोले कि तुम मेरी अर्धांगिनी बनो। उसके बाद की कहानी तो सबको पता ही है। सती की कहानी बाद में आती है, ठीक है, वो किसी और कथा में मैं आप लोगों को बताऊंगा। और उसके बाद ब्रह्मा जी दक्ष के पास गए, उनको बताया कि अब उमा और शिव की शादी होगी। दक्ष के सारे पुत्रों को बुलाया गया, महादेव अपने गण के साथ आए और विवाह सूत्र में बंध गए। और यहाँ से महादेव जो अघोरी थे वो औघड़ हो गए। तो इस कथा से ये समझो कि एक औघड़ और अघोरी में क्या अंतर होता है। अघोरी मसान में रहते हैं, अकेले रहते हैं, औघड़ पारिवारिक होते हैं। शास्त्रों में ये भी लिखा गया है कि जो Bhairava का प्रसाद ग्रहण करे वो अघोरी होता है। Bhairava का प्रसाद क्या, ब्रह्मा को जो रोष आया वो Bhairava का प्रसाद ही था, ठीक है। तो Bhairava को जो भी आप चढ़ाते हैं, वो जो पान करते हैं वो औघड़ होते हैं। जो महादेव और माँ उमा के दिखाए मार्ग पे चलते हैं वो औघड़ होते हैं। जो महादेव उमा संवाद के हिसाब से पूजा करते हैं, तंत्र करते हैं, वो औघड़ होते हैं। जो Bhairava और भैरवी का दिया हुआ प्रसाद तंत्र प्रयोग करते हैं वो औघड़ होते हैं। लेकिन औघड़ वही हो सकते हैं जो गृहस्थ जीवन में रहे।
जब तक आप गृहस्थ जीवन में रह के, गृहस्थ में आपका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको पूरा नहीं करते हैं, तब तक आप औघड़ नहीं हो सकते हैं। और अघोरी और औघड़ के बीच में कोई समानता नहीं है। अगर आपको अघोरी बनना है तो घर में रह के आप बिना शादी किए अघोरी नहीं हो सकते हैं। घर में रह के सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करते हुए आप औघड़ हो सकते हैं। अघोरी होने के लिए आपको मसान में, जंगलों में, पहाड़ों में, गुफाओं में जाना होगा। आज के लिए इतना ही। जिनको मेरे पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है, जिसमें हम बेसिक साधनाएं सिखाते हैं, वो मेरे नंबर 9431188585 पर मुझसे जुड़ सकते हैं। डायरेक्ट बात करने के लिए एक एप्लीकेशन है कॉल मी फॉर ऐप, उस पर इंडिया, यूएस और एक आधे देश के लोग मुझसे बात कर सकते हैं। मेरे आगामी कार्यक्रम और मेरे लेख पढ़ने के लिए आप www.aghortantrarahasya.com पर चले जाइए, उस पर आपको सारी जानकारी विस्तार में मिलती है। आज के लिए इतना ही। महादेव आप लोगों को साधना में अच्छी राह दिखाए, ऐसी मेरी प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश, Alakh Aadesh.